तो दोस्तों techno की तरफ से TECNO POVA 5G smartphone को लॉन्च कर दिया है। अगर आपको फुल लोडेड smartphone चाहिए जिसमें आपको पावरफुल प्रोसेसर मिल जाए, यानी phone में आप सारे गेम आसानी से खेल पाएँ और साथ ही phone जो है 5G को सपोर्ट करे, phone में आपको बिग बैटरी का सपोर्ट मिल जाए और उसी के साथ दोस्तों आपको बिग डिस्प्ले भी देखने को मिल जाए और यूज़र एक्सपीरियंस को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए एडवांस फीचर आपको देखने को मिल जाए phone में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम unboxing करेंगे TECNO POVA 5G smartphone की, कि क्या मिलेगा इसका कुछ खास फीचर, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। तो दोस्तों ये है मेरे पास TECNO POVA 5G smartphone का बॉक्स। तो यहाँ पर फ्रंट में लिखा हुआ है techno और यहाँ पर पोवा 5G smartphone लिखा हुआ है और यहाँ पर मैनचेस्टर सिटी का लोगो देखने को मिलता है जो कि ग्लोबली पार्टनर है इनके। साइड में आपको techno पोवा देखने को मिलता है और उसी के साथ आपको बैक साइड पर डिटेल में यहाँ पर स्पेशन देखने को मिलती है जो कि दोस्तों किसी भी smartphone के बॉक्स पर आपको देखने को नहीं मिलती है। तो दोस्तों techno ने बहुत पैसा खर्च किया है बॉक्स पर। तो यहाँ पर स्लाइडली हम ओपन करते हैं इस बॉक्स को, तो यहाँ हमको मिलता है हमारा smartphone. उसके बाद दोस्तों smartphone को हम रखते हैं साइड में और यहाँ पर आपको मिल जाता है बॉक्स के अंदर मिनी बॉक्स। तो उसमें आपको मिलता है मैनुअल्स कार्ड और यहाँ पर आपको वारंटी कार्ड देखने को मिलते हैं जो कि 12 मंथ की वारंटी के साथ आते हैं। और यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर मिलता है कवर। तो कवर की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है और यहाँ पर लिखा हुआ है मैनचेस्टर सिटी बैक साइड पर कवर पर। और उसी के बाद आपको यह दोस्तों बॉक्स के अंदर मिलता है टाइप सी केबल जिसकी लेंथ एंड क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। और बॉक्स के अंदर ही आपको 18 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको दोस्तों मिलता है बॉक्स के अंदर सिम इजेक्ट टूल। तो इतना कुछ मिलता है आपको। उसके बाद हम बढ़ते हैं हमारे smartphone की तरफ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस phone का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी प्रीमियम देखने को मिलता है। दोस्तों जिस बजट पे ये smartphone लॉन्च हुआ है उस बजट पर आपको ऐसा प्रीमियम डिज़ाइन देखने को नहीं मिलता है। सर ब्लैक कलर का है ये smartphone, डुअल टोन में आता है ये smartphone. यहाँ पर आपको बैक साइड पर ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है, वहीं फ्लैश का सपोर्ट है। और उसी के साथ यहाँ पर दोस्तों आप साइड में देख सकते हैं TECNO POVA 5G लिखा हुआ है नीचे की तरफ। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है मैनचेस्टर सिटी का लोगो। तो दोस्तों इतना कुछ देखने को मिलता है। बाकी अगर आप इसे हैंड वाइज लेते हैं तो लुक वाइज ये smartphone काफ़ी कमाल का लगता है। और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं speaker, type C port, mic, 3.5 audio jack का सपोर्ट दिया गया है। और उसी के साथ यहाँ पर आपको पावर बटन में फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया गया है। बाकी वॉल्यूम के बटन दिए गए हैं अप डाउन के। और ऊपर की तरफ आपको सेकेंडरी माइक देखने को मिलता है। Phone में आपको दोस्तों डेडिकेटेड स्लॉट का सपोर्ट दिया गया है, यानी phone में आप दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। तो दोस्तों बात कर लेते हैं smartphone के सबसे हाईलाइट पॉइंट के बारे में। डायमेंसिटी 900 SoC का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि दोस्तों 5G को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बता दूं जो प्रोसेसर है वो 6 mm पर बेस्ड है, ऑक्टो कोर प्रोसेसर है। तो ये 5G को सपोर्ट करता है और उसी के साथ दोस्तों 11 जो बैंड्स है उनको भी सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर आप किसी भी हाई ग्राफिक्स वाले गेम को स्मूथलेस पर खेल सकते हो, चाहे BGMI, Free Fire, Call of Duty, ऐसे हाई ग्राफिक्स वाले गेम को आप स्मूथलेस पर खेल सकते हो। इस phone में आपको दोस्तों UFS 3.1 का सपोर्ट दिया गया है।
और यहाँ पर आपको L P five X RAM का सपोर्ट भी दिया गया है, यानी आप डाटा को हाई स्पीड से ट्रांसफर कर सकते हो और आपका phone जो है वो लेग नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रोसेसर काफ़ी दमदार दिया गया है। और यहाँ पर आपको दोस्तों एट जी बी का रैम मिलता है, one twenty eight G B का स्टोरेज मिलता है। और यहाँ पर आपको मैंने बताया था कि फ्यूचरिस्टिक smartphone है, तो यहाँ पर आपको थ्री जी बी रैम का एक्सटेंड ऑप्शन भी दिया गया है, यानी phone में आपको इलेवन जी बी रैम मिल जाएगा। तो यो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा है, यूज़र एक्सपीरियंस जो है व्यूअर्स का वो काफ़ी स्मूथ कर देगा ये phone. और अब बात कर लेते हैं smartphone की फ्रंट साइड की यानी डिस्प्ले की। तो दोस्तों techno ने यहाँ पर आपको बिग डिस्प्ले का सपोर्ट दिया गया है। phone में आपको 6.9 इंच का फुल एच डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है। अगर आप एक अच्छा smartphone लेना चाहते हैं जिसमें आपको बिग डिस्प्ले देखने को मिल जाए, अगर आप वीडियो ज़्यादा देखते हैं, नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम देखते हैं, यूट्यूब देखते हैं, तो आपको कलर जो है काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। फुल एच डी डिस्प्ले है और साथ ही में आपको डिस्प्ले में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश देखने को मिलता है, तो डिस्प्ले जो है काफ़ी स्मूथ देखने को मिलेगा आपको। अगर आप गेमिंग के लिए भी कोई smartphone ले रहे हैं तो आपको दोस्तों ये यूज़र एक्सपीरियंस है डिस्प्ले के साथ काफ़ी बढ़िया होने वाला है, अगर आप मल्टीमीडिया का इस्तेमाल भी ज़्यादा करते हैं। और अब बात कर लेते हैं smartphone के कैमरास की। तो बैक साइड पर आपको तीन कैमरे दिए गए हैं 50 मेगापिक्सल का, और यहाँ पर आपको एल का सपोर्ट भी दिया गया है। 50 मेगापिक्सल जो है वो मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का आपको एक और कैमरा मिलता है और यहाँ पर आपको एक और कैमरा मिलता है जो कि ए आई कैमरा है। और बात करते हैं इसके कुछ खास फीचर्स की जो कि techno ने दिया है अपने smartphone में। शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन दिया गया है, ए आई कैम का ऑप्शन दिया गया है, ब्यूटी का ऑप्शन दिया गया है, पोर्ट्रेट का दिया गया है, सुपर नाइट में आप अच्छे से फोटो वीडियो ले सकते हो, ए आर शॉर्ट का दिया गया है, अल्ट्रा एच डी में भी आप ले सकते हो, स्लोमो रिकॉर्डिंग का दिया गया है, पेनोरमा दिया गया है और आप डॉक्यूमेंट को स्कैन कर सकते हो ईजिली, टाइम लैप्स का ऑप्शन दिया गया है और इस phone से आप फोर के तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो दोस्तों देखा जाए तो फुल लोडेड smartphone है। यहाँ पर आपको कैमरास में काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं, लेकिन कुछ कुछ जगह यहाँ पर कुछ कमियाँ भी है कैमराज में। तो यहाँ पर मैंने कुछ बैक कैमरे से कुछ फोटो शेयर किए हैं, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको देखो दोस्तों फोटो जो है काफ़ी नेचुरल देखने को मिलते हैं। techno के जो phone है मैंने यूज़ कर रखे हैं, काफ़ी अच्छे phone है, कैमराज जो है इसके काफ़ी अच्छे होते हैं। फ्रंट कैमरे से भी यहाँ मैंने फोटोज़ लिए हैं, वो आप देख सकते हैं, काफ़ी नेचुरली फोटो देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि यहाँ पर phone एकदम मतलब जो फोटो है वो एकदम एकदम वाइट कर देगा, ऐसा कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको जो फोटोज़ वीडियोज़ जो है काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं इस phone से। और अब बात कर लेते हैं smartphone की बैटरी लाइफ की। तो phone में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है और अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग दिया गया है। तो दोस्तों techno की तरफ से पोवा 5G smartphone जो है वो कंप्लीट पैकेज बनता है। अगर आप techno की तरफ से कोई अच्छा smartphone लेना चाहते हैं तो दोस्तों ये smartphone ले सकते हैं। 25 से तीस हज़ार के प्राइस में जो फीचर आपको देखने को नहीं मिलते हैं वो इस phone में आपको देखने को मिलते हैं बीस हज़ार के प्राइस में। तो सबसे पहले जान लेते हैं आपको कुछ हाईलाइट पॉइंट के बारे में। तो इस phone में आपको 6.9 इंच का डिस्प्ले दिया गया जो कि फुल एचडी है, साथ में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश देखने को मिलता है। तो अगर आप गेमिंग के मामले में कोई smartphone ले रहे हैं, मल्टीमीडिया के ले रहे हैं, तो डेफिनेटली आप ये ले सकते हैं, अच्छा smartphone है। डायमेंसिटी 900 का प्रोसेसर दिया गया जो कि 5G को सपोर्ट करता है। तो आप यहाँ पर जो गेमिंग एक्सपीरियंस है काफ़ी अच्छा होगा और लंबे समय तक दोस्तों आप जो गेमिंग है वो अच्छे से कर पाएंगे बिना लेग के। और यहाँ पर आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है, तो लंबे समय तक आप phone के साथ अपना समय बिता सकते हैं, ब्राउजिंग करके, गेमिंग करके, वीडियोस देख के और आपके जो ज़रूरी काम है उसके साथ। और दोस्तों यहाँ पर आपको बता दूँ इसका जो कैमरा है वो भी आपको जोरदार देखने को मिलता है। बैक साइड पर आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है।
कैमरे क्लियरिटी इस phone की जो है काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। मैंने techno के बहुत सारे phone यूज़ किए हैं। तो दोस्तों techno की तरफ से पोवा 5G smartphone जो है वो कंप्लीट पैकेज बनता है। बीस हज़ार के प्राइस में लॉन्च हुआ है, तो आप डेफिनेटली आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों कमेंट करके बताइए क्या आप राय रखते हैं इस phone के बारे में। वीडियो अच्छे लगने पर लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा ज़्यादा व्हाट्सअप फेसबुक पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।